अब हम बात करते हैं कि complementary function कैसे find out किया जाता है तो पूरक फलन ग्याद करने की विद्यां तो हमने जो ली डिफरेंशल एक्वेशन का स्टेंडर्ड पॉर्म लिया था जनरल पॉर्म तो अन्त डेरिवेटिव ओफ वाई प्लस पीवन अन्त माइनस वन डेरिवेटिव वाई इस तरीके से उसको हमने डिफरेंशल ऑपरेटर से सब्टीडूट करने पर यह एक्वेशन हमारे पास आगे थी दीफ आप यहां पर जीरो कर देते हैं जब भी कंप्लिमेंटरी फांशन निकालना हो मतलब उसे होमोजीनियस एक्वेशन में कनबोईट करना पड़ता है क्योंकि अगर क्यू को जब तक जीरो नहीं करेंगे तब तक इसको स्वाल करना पॉसिबल नहीं है एक्वेशन को एक सिंगल एक्वेशन में हमाएक पास कनबर्ट करना करके फैक्टर में अप्लाई करके इसको स्वाल किया जाता है तो यह हमारे पास fd of y equal to zero zero में कनबर्ट हो गई सब्सक्राइब इसका solution है y equal to e power of mx एक solution है वह इसमें अगर substitute करोगे तो fd मतलब d की जगह substitute करोगे मतलब d की power of n p1 तो y की जगह कर सब्सक्राइब कर देते यह replace होकर आएगा तो मतलब y की जगह d की power of n से multiple होगा तो n derivative हो जाएगा तो इस परकार से यह एक अनुदर equation generate हो किया जाती है m की power of n plus p1 m की power of n minus 1 plus pn all cost multiplied by y equal to 0 तो fm of y equal to 0 एक अनुदर equation बन जाती जो given linear differential equation है उससे एक algebraic equations बन जाती है जिसको हम auxiliary equation या साइक समिकरन का जाता है यह साइक समिकरन हमारे को सुलीशन में linear differential की solution find out करने में बहुत मदद करती है वो कैसे है कि जो linear differential equation का जितना order है उतना ही order की यह equations होईगी तो जितने जो solution उसके possible है जैसे एन order की question एन solution होगे तो इस auxiliary equation से अभी हम हम वह solution निकाल लेंगे तो तो उसके जो solution है हलका जो पूरक हैल है उस auxiliary equation से मिल जाएगा उसके एन मूल्स है तो एन मूल्स इससे मिल जाएगा अब इसकी कुछ special cases होते हैं तो उससे हमें यह solution का हम nature प कि जब साइक समीकरण के सभी मूल अनिकवल हो एस समान हो ओल दरूट्स ऑफ ऑक्जलरी की question अर्थ डिफरेंट मत्तब एप एप एम एक्वाल टूट्व जीरो यह की question थे इसके एप रूट्स एन रूट्स है तो एम एन रूट्स है और सारे अनिकवल है तो हम वाई एक्व हैं यह के पावरों यह और मैंने कहा कि जब लिनेर डिफ्रेशन है इनकर लीणिर कॉंबिनेशन भी सोलिशन होगा तो यह एक सालिशन होगा जिसको हम complementary function कहा जाता है तो इसको हम इस तरीगे से मैं में एक्वार्थ यह वापस रखते हैं यह यह वापस रख घ्पलेस सब्सक्राइब तो य एक सोलीशन हो जाएगा जब हम कह रहे हैं कि दूसरा केस्ट देखते हैं कि साइक समय कि मूल समानों अब कितने मूल समानों वो देखते हैं उसके भी डिफरेंट इंटर टर्म के कैस आएगा तो वेन सब्सक्राइब जब दो रूट से मानों मतलब M1 और M2 दोनों एक्वल है इस केस में हम उसको क्या करेंगे उनको को जॉइंट कर देंगे M1 और M2 के दो सुलीशन को जॉइंट करने के लिए हमें क्या करेंगे C1 प्लस C2 X दो सुलीशन का दो आर्बिटरी कॉंस्टेंट को जॉइंट कर देंगे तो C1 प्लस C2 ओप X और E की पावर M1 X तो M1 और M2 दोनों का सुलीशन जॉइंट होकर कि इस तरीके से हो जाएगा C1 प्लस C2 X से रिप्लेस हो जाएगा बाकी के सारे सेम रहेगा इसे परकार अगर तीन सुलीशन अगर एक्वल हो गया M1 M2 M3 तो इसके लिए यह C1 प्लस C2 X प्लस C3 of X स्क्वाइर यह कोफिशेंट यूज किया जाएगा E की पावर M1 X solution के साथ तो इस परकार तीन आर्बिटर कॉंस्टेंट जॉइंट हो जाएगे इसी परकार से अगर समिसर सुलीशन हो जाए समिकरण के मूल अगर समिसर हो जाएं या complex solution हो जाता है तो क्या करेंगे कि पावर Mx लिखा जाता है तो M की जगे एक और हमें पता है कि combination में आते हैं जो complex solution है वो पेर की format में आते हैं अगर एक solution है तो दूसरा solution alpha minus beta होगा तो यह हमने एक solution alpha plus beta हो गया तो M2 हमने alpha minus beta लिया और इसको replace करके जब solve करते हैं तो हमारे पास of alpha x plus beta x plus c2 यहां फिर इसको इस तरह किसे भी लिख सकने सीवें एक पावर of alpha x sin of beta x plus c2 तो यह complex root अब complex root भी जब equal हो जाएं तो इस case में क्या करें तो case 4 है when roots of the auxiliary equation are complex and equal जब साहिक समीकरन के मूल समिसर तता समान हो जाएं तो इस case में जैसे हमने दो constant को हम add करके linear combination में लियाते हैं वैसे इसमें भी करते हैं c1 plus c2 of x e की power of alpha eta beta x plus c3 c4 x of e की power of alpha plus eta beta x इस तरह कर से joint solution हमारा e की power of alpha x cos x c1 plus c2 x cos of beta x plus c3 c4 x sin of beta x और इसका joint solution जो है इस तरह किसे हम लिखते हैं अब हम कहीं बार यूगम की format भी solution होता है जैसे a plus root of b इस तरह के solutions आ जाते हैं तो हम क्या करेंगे जैसे अब आलफा प्लस आयोटा बीटा है तो आयोटा से दो रियल लंबर्स को जोड़ाएं यहां पर और यहां जो हम पैर की format के solution इस तरह किसी भी आ जाता है अब इसके कुछ examples की हम बात कर लेते हैं तो य का तीन बार derivative है minus 3 double derivative of y with respect to x plus 4y equal to 0 यहां q 0 है already already 0 है तो इसका complementary function नहीं इसका solution complete solution होगा तो हम triple derivative है उसको d से replace किया double derivative को d से replace किया और जिसका कोई derivative नहीं 4y में तो वो हमार पर d की पावर 0 हो गया तो d q minus 3 d square plus 4 में यह convert हो गई अब d को auxiliary equation में convert करने के लिए d को m से replace कर देते हैं तो यह m3 minus 3 m square plus 4 equal to 0 यह auxiliary equation मिल गई अब इसको solve करते हैं factor use करते हुए तो m की value minus 1 अगर इसमें रखते हैं तो जीरो हो जाता है तो यह equation को satisfied तो इसका एक factor हो जाएगा m equal to minus 1 रखने अब अगर यह 00 हो जाए तो यह m equal to minus 1 एक factor हो जाएगा तो इसको हम m plus 1 में convert हो जाएगा minus 1 एक side में लेकर m plus 1 equal to 0 एक factor हो m plus 1 से अब ग्रिष्ट को divide करते हैं तो remaining part m square minus 4 m plus 4 आता है जो जी दूसरा factor हो जाता है इसको यह quadratic equation है इसको solve करते हैं तो m minus 2 का square generate हो जाता है तो m plus 1 multiple m minus 2 का square equal to 0 यह इस auxiliary equation को solve करने पर मिला तो जो solution हो इस तरीके साय m equal to 2, 2 and minus 1 तो इसका general solution आप देखो को दो solution जो है हमारे equal होगा है तो equal होगे तो linear दो constant जो है इसके linear combination के format में convert करके single में convert करेंगे तो c1 plus c2 of x plus e की power 2 multiple e की power 2 x plus c3 e की power minus x तो m की जगे 2 आगया और दूसरे m की जगे minus 1 आगया इससे परकार से कुछ examples और है तो यह d square plus a b d plus of multiple multiple a b और whole cost of y equal to 0 तो इसको हम auxiliary equation में convert किया तो m square plus of a plus b multiple m plus of a b equal to 0 इसको solve किया तो m plus a m plus b की दो factor हो जाएंगे इनको solve करने पर m equal to minus 1 and minus a and minus a minus b दो solution आया इसका general जो है complete solution है बात करें जो की complementary function की format मिलेगा तो वो है y equal to c1 e की power minus l ax plus c2 e की power minus bx क्योंकि m की value है मारी minus a minus b है इसे परकार से यह दो examples हैं d square plus one का whole square d minus one का whole square y equal to 0 है इसके auxiliary equation निकाल लिए हमने जो आई m square plus one का whole square and m minus one का square equal to zero इसके दो factors पर्मेट में लेकर solution निकाल लिए m minus one square equal to zero से है m one one दो solution इसे पकार m square plus one square से है m plus minus आयटा plus minus of आयटा तो दो दो pair solution एक reals जो numbers का जो है pair दो equal solution आ गए इसे परकार दो complex भी equals complex solution भी equal है तो इस परकार से हमरे पास and as required जो है case लगा करके हम यह complimentary बंसन निकाल लिए तो एक one or one two solution equal है तो इसको हम जो है c3 plus c5 plus c6 of x e power of x की format में कर लिए दूसरा दो complex root भी हमारे पास equal है तो इस परकार c1 plus c2 of x cos of x plus c3 plus c4 x sin of x आ गया जो हम यह जो हमने different case बताये थे उन case को देखकर करके आप यह solution निकाल सकते हैं इसे पगार d की power 4 plus 8 d square plus 16 y equal to 0 है इसको अभी हमने auxiliary equation निकाली और इसको solve करके हमारे पास solution मिला plus minus 2 item plus minus 2 complex root के जो pair है वो सेम है उसका use करते हुए हमने c1 plus c2 x cos of 2 x plus c3 c4 x sin of 2 x complementary function मिलता है और यही इसका आपको शॉब सॉल करने है इसमें कुछ doubts है आप मुझे मेरे number पहराऊ